आज हम लोग दुनिया के ऐसे एक तानाशाह के बारे में बात करेंगे जिसने लीबिया पर 40 सालों तक राज किया है। अंत में उन्हें अपने आवाम के हाथों 2011 में अंतिम सांस लेनी पड़ी, पर उनको याद उनके कुछ काले करतूतों के लिए किया जाएगा जिसे जानकर आप सोच भी नहीं सकते। जिसके सर पर हाथ रखता था गद्दाफी, वो पहुंचा दी जाती थी उनके महल हरम में। वो हर बार स्कूल जाता था, हर बार स्कूल में किसी एक लड़की के सर पर हाथ रखता और वो लड़की अगले ही पल स्कूल से उठाकर उसके हरम में पहुंचा दी जाती थी। लीबिया के तानाशाह कर्नल मोहम्मद गद्दाफी की मौत के 2.5 साल बाद अब उनके हरम से जो कहानी बाहर निकली वो दिल दहला देने वाली है। हवस का पागलपन इस तानाशाह पर इस कदर सवार था कि उसके आसपास रहने वाली सिक्योरिटी गार्ड भी खूबसूरत महिला ही होती थी और वो भी उनके हरम का शान बढ़ाया करती थी। 40 साल में गद्दाफी के अय्यासी और जुल्म ने लीबिया की आवाम को उसके खिलाफ अपनी आवाज़ बुलंद करने पर मजबूर कर दिया था। गद्दाफी की फिरिस्ती में महिलाओं के अलावा कोई भी ज़्यादा वफादार नहीं था। जितनी बेरहम उतना ही अय्यास, जितना दिलकश उतना ही संकी, जितना फौजी उतना ही डरपोक। लीबिया के तानाशाह मोहम्मद गद्दाफी की यही पहचान थी। गद्दाफी को बंदूकधारी महिलाओं को अपना बॉडीगार्ड रखने का शौक था, जिन्हें किलिंग मशीन के नाम से जाना जाता था। उनकी संख्या 40 के आसपास होती थी। दूसरी देशों में भी वो अपनी महिला अंगरक्षकों और प्राइवेट नर्स के साथ स्पेशल टेंट में रहता था। गद्दाफी कहीं भी जाए दूध पीने के लिए ऊँटों को अपने साथ ले जाना नहीं भूलता था। खून बहाने से कभी भी ना हिचकिचाने वाले गद्दाफी को ऊंचाइयों से काफ़ी डर लगता था। पानी के ऊपर से उड़ान भरने से भी वो डरता था। अगर कभी होटल में रहना पड़ा तो ग्राउंड फ्लोर पर ही उनकी रहने की इंतजामात होती थी। महज 27 साल की उम्र में गद्दाफी ने रक्तहीन क्रांति करके पश्चिम समर्थक किंग इद्रिस का तख्ता पलट किया था। एक किसान परिवार में जन्मे गद्दाफी पर सत्ता का नशा ऐसा चढ़ा कि अपने लिए उसने पहाड़ियों के बीच एक ऐसा बंकर बनाया जिस पर परमाणु बमों का भी असर ना हो और आलीशान इतना कि दुनिया के सारी सुख सुविधाएं हासिल हो सके। लेकिन जनता का पारा चढ़ा तो उस बंकर नुमा महल को भी लूट लिया गया। कर्नल गद्दाफी ने लीबिया में खुद को छुपाने और अय्यासियों के लिए ऐसी ऐसी भूल भुलैया वाली जगह बना रखी थी जहां तक पहुंचना आसान नहीं था। गद्दाफी ने 42 साल तक लीबिया की ज़मीन के ऊपर आतंक का राज चलाया तो ज़मीन के नीचे बनाया अपना खुफिया अड्डा, अय्यासों का अड्डा। ये अड्डा ऐसा था जहां अय्यासियों का हर साजो सामान मौजूद था, स्विमिंग पूल से लेकर अस्पताल तक।
सच्चाई यही है, गद्दाफी को तानाशाह बनाने का जिम्मेदार कोई और नहीं, उनके अपनी बीवी बच्चे और उनकी नाजायज़ ख्वाहिशें रही। गद्दाफी की बीवी बच्चों की दौलत की भूख और जुल्म ने ही आम लोगों को उसे गोली मारने पर मजबूर कर दिया था, जिसकी इजाज़त की बगैर लीबिया में परिंदा भी पैर नहीं मार सकता था। उसी लीबिया के अपने शहर में कर्नल मोहम्मद गद्दाफी को ज़िंदगी भीख में भी नहीं मिल पाई। अपनी और अपनी बीवी बच्चों की अय्याशियों में गद्दाफी भूल गया कि जिन हाथों में राज तिलक की ताकत होती है, वही हाथ ज़रूरत पड़ने पर सर भी उतार देते हैं। जिस परिवार के ऐशो आराम के लिए गद्दाफी ने लीबिया को लूटा, वो परिवार उसके जीते जी तहस नहस हो गए और आखिरी वक्त में गद्दाफी को बचाने वाला कोई नहीं था। तो गद्दाफी की कहानी से आपको क्या सीख मिली, कमेंट करके बताएं। और हाँ, जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।